इस ब्रिटिश सामराज की जड़े हिला देने वाला योधा यही था बेटा हुआ है लेकिन मरा हुआ और उस योध में वो मृत्य को मार के विजई हुआ नोसम के पालेगार जयरामी रेड़ी ने अपनी दोनों बेटियां उयालावाडा के पालेगार मल्ला रेड़ी से भ्याही थी बड़ी बेटी ने दो कुत्रों को जन दिया और छोटी ने एक को जिसने सिर्फ छे बरस की उम्र में दिखा दिया कि वो कोई साधरन बालक नहीं है उन दिनों सीमा में भीशन अकाल पड़ा था वर्शा के लिए यज्य करना था यज्यम में मज्जारी के कि सीवन शच को जगनात परवत पे दीप्रजवलित करना था इस विधान के लिए नर्सिमा रिड़ी को चुना गया हर कार्तिक पुर्णी मा को नर्सिमा रिड़ी के हाथो दीप्रजवलन किया जाता आसपास के सैक्णों गाउं के लोगों का मानना था कि ये दिया एक उजवल भविश्य का संकेत है नर्सिम्मा रेडिक को उनके नाना ने गोद ले लिया क्योंकि उनके पास नोसम के लिए का उत्तराधिकारी नहीं था नाना बलो आप जानते हो वरफ क्यों मारे गए यह बेटिश राज है बेटा जो उनसे सवाल पुछता है उनके खिलाफ जाता है उसे माल दिया जाता है आप तो बालेगार है ना आपकुछ नहीं कर सकते हैं हम नाम के बालेगार हैं यह अग्रेज हमारे देश में खुसाए हमारे अधिकार चीन लिए और हमारी जंता को लूटने लगे अपनी बंदूखों से तरह कर हमारे सत्ता हत्याने के लिए वो हमारे आगे पैसे फेकने लगे मुठी भर जिसके आमें आदत पढ़ गई और तब से हम जिन्दा लाश बन गए हैं लाशों की तरह जीने से तो अच्छा है हम वित्रोई की तरह मर जाए नाम सुनाय आपने पूरे देश का ब्रहमन किया है क्या सारी देश में गोरे लोग हमारे लोग को इसी तरह मार रहे हैं हमार रहे हैं तो हमें भी उन्हें मार देना चाहिए ना दर्सिभा ऑश तो मुझे आश्रवाद दीजिए पटा मैं मारूगा उनको तुम अकेले कितने अंग्रेशों को मर लगे दस को तो कटम करी सकता हूं हजारों की सेना है उनकी वह मार देंगे तुम्हें तो मर जाओंगा मारना मरना महत नहीं मत है जीत जीत के लिए तुम्हें युद्ध करना होगा युद्ध करने के लिए तुम्हारे लोगों का साथ अवशक अवशक उनका साथ तभी मिलेगा जब तुम वही अगनी उनके अंदर जला पाओगे तुम्हारे हिदय के अंदर पाओगे अंदर तुम्हारा शस्त्र ये नहीं तुम्हारा शस्त है ये तुम्हें पहले सुएम पर विजय प्राप्त करनी होगे सबसे पहले इस्ट इंडिया में ब्रिटिश कानून लागू किया जाए छोटे इलाकों से शुरू करके धीरे धीरे समय के साथ पूरे इंडिया में इसे फैला दिया जाए मौजूद अटैक्स थ्री हंड़ प्रसंट बढ़ा दिया जाए और इस तरह ब्रिटिश सामराजय ने भारत पर कबजा कर दिया वो बड़े अकसर जिनका अकेला मकसद भारत को लूटना था उन्हें उंची कुर्सियों पर बिठा कर हमारी देश भेज दिया गया शैतानों की सेना का नुमाइंदा कोक्रेन दक्षिन भारत की तरफ बढ़ने लगा जिसे भारतिया उपमाहा द्वीब की रीड की हड़ी कहा जाता है लेकिन उसे वीर भूमीर रेनाडू के बारे में क्या पता था वो कहां जानता था कि रेनाडू का सूर्य अंधकार की छाती चीर कर उदय हो चुका है रेनाडू की धर्दी एकसट छोटे छोटे राजियों में बटी हुई है इन राजियों के सामन पालेगार कहलाते हैं ब्रेटिश इन पालेगारों से उनकी सक्ता और एक्ता दोनों छीन चुके हैं लेकिन अवुकु राजियों के पालेगार अवुकु राजियों माईडू कुरू के पालेगार वीरा रेड़ी और कर्मूल के पापा खान उन एकसर पालेगारों में से हैं, जो आज भी स्वतंत्रशासन कर रहे हैं। नर्सिमा रेड्डी ने इन सब को एक जुट करने के लिए एक महुत सब का आयोचन किया। सुआमी, मेरा बेटा नर्सिमा अंग्रेजों के इच्छा की विरूत, ये महुत सो कर रहा है। क्या वो सफालोगा। नर्सिमा रेड्डी को याम आद्मी नहीं है, वो प्रिथ्वी पर एक लक्ष लेकर जिन्मा है। एक हाथ में तन्वार, और दूसरे हाथ में वेद के साथ उसका पानन हुआ है। उसे अब कोई नहीं रोक सकता। अबच्व सक्व समय मनुपालया, अबच्व सक्व देनू प्रतिष्टिता, इत्रोही में भमहा, शुतोष्यो में भमहा। यह तुमारे निर्थ का भी समय हो रहा है, जल्दी डढ़ना। प्रतिष्टिता, इत्रोही में भमहा, भगवाना। क्या हुआ बिटी, हाँ, स्वामी जी, अंदर कोई है, अच्छा वो, महुत्सों से पहले, सरूबर में रहने वाले संडिवेशों स्वामी की स्थूति करने की प्रता है, हाँ, लेकिन इतनी देर पानी में, जल्मे सांस रूपने, की विद्य जानने वाले एक महापुरुष है, मज्यारी नर्सिमारीटी। शी। की विद्य। की विद्य। की विद्य। की विद्य। की विद्य। की विद्य। आज कई सालों बार तुम्हारे लाए हुए वस्त्रों से भगवान का फिर श्रिंगार हो रहा है पापाखार। यह हमारे भाई नर्सिम्मा रिड्डी की महिमा है कि अंग्रेसों का बंद करवाया हुआ यह उनसम फिर से शुरू हो गया या ला इस जश्न को किसी की नजर ना लगे सब मिलकर दुआ करो मैं इसे होने नहीं दूगा क्या हो कुराजो इस मेले की तैयारियां युद्स तर पे हुई हैं कहां कहां से लोग मिला देखने आ रहे हैं होने नहीं दूगा का क्या मतर यह मेला कौन करवारा है नर्सिम्मा रिड्डी इस मेले में योगतान हमारा भी है ना पर नाम नर्सिम्मा रिड्डी का होगा अच्छा मुकाबला कौन जीतेगा नर्सिम्मा रिड्डी और कौन और हम जीत चाहें तो तो भी सब नर्सिम्मा रिड्डी की जैकार करेंगे कि उसने इतना निश्पक्ष मुकाबला करवाया यानि जीते कोई भी जैकार उसी की होगी, क्या ये सही होगा बसी रेटी? तो नहीं जीतेगा, अपने हाथ में को देखो वाँ, वो नशेली दबा बैलों को पागत करतेगे. नरसिम्मा रेटी हो, या फिर भगवान नरसिम्मा है क्यों नहीं होगा, ये मुकाबला कोई नहीं करवा सकता. बुल्य रेटी, दवा और ज्यादा मिला दो, ये मुकाबला क्या महुच्छव ही नहीं होना चाहिए? लाक्ष्मी, सुनोतो, किसे दुन्री हो? सकते दिया हो मिला ये मुकाबला की एफे से लान कराथू हुआ साया हुआ साया कि अग्टira! आप जो आपाइब कि अपारे लूए्ड़ कर लींग कर दो अब हां, मैं पर भाइब सी आपकारण मों गासा कर दो कि अवा भाउ खाया है टारे बेल, काई क्यों ने भाग रहे कोई ने बचाऊ! कर दो कि अप्वास एक ही बुष एंगे ठीक एक उतिए में एंग से एंग एंग। कि एंग साला में एंग से एंग एंग करा कि एंग एंग। वाइप एंग। हमारी आदमी ने इसे दवा मिलाते देखा तो सच पता चला अरे जो हो गया सो हो गया कोई अन्होनी तो नहीं हुई न भूल जाओ सब कुछ ठीक है अब कुराजू भी तो पालेगार ही है चलो छोड़ो अब जाओ सब ये उनकी खांदानी दुश्मनी है समझानते हैं तमाशा खतम रुख जाओ यहां वो अकेला पालेगार नहीं है कुल मिलाकर हम एकसट पालेगार हैं यहां पूरी की पूरी प्रजा भी मौजूद है यह उत्साव सब का है बसी रेटी राजा हो या प्रजा न्याय सब के लिए बराबर है अवको राजू को ख्षमा मांगनी पड़ेगी सब जब क्यों है पिताजी न्याय की बात कर रहें इनने ख्षमा मांगने ही चाहिए आहां ख्षमा तो मांगने ही चाहिए एक पालेगार ख्षमा कैसे मांगेगा अपना सर काट दूंगा लेकिन शमा नहीं मांगोंगा अवको राजू पापा खान माना के अवको राजू ने अपराद किया है लेकिन ये पालेगार हैं सत्तर गाओं के ये तो सब जानते ही हैं के इने मुझसे नफरत है और यही नफरत इस अपराद का कारण भी है लेकिन ये अपनी प्रजा से प्रेम करते हैं और प्रजा पर इनके कई उपकार भी हैं तो उनकी खातिर इन्हें हम शमा कर देते हैं नरसे मारे टी तुम मुझ में अच्छा या देखते हो ये मुझे अच्छा नहीं लगता ये मेरे इर्शा नहीं मेरा स्वाब इमान है नरसे मारे टी मेरा भी दिन आएगा नरसे मारे टी उस दिन सर चुका कर तुम मुझ से क्षमा मांगोगे और मैं सर उठा कर तुम्हें क्षमा कर दोगा इस मिटी में वीरता है ये वीरता तुम में भी है और मुझ में भी अपनी ये वीरता दुश्मनी पर नहीं अपने देश पर खर्च करो उसके बाद में तुमारे आगे सर जुखा भी सकता और वक्त आने पर तुमारे लिए सर कटा भी सकता क्यों रे तेरा नरसिमा रेटी अंग्रेजों के खिलाफ पगावत करेगा हमारे मना करने के बावजूद वो ये महुतसब करवा रहा है हम ये और बरदाश्ट नहीं करेंगे बतराश चिठी लिख दिये मैंने अब वो लोग देख लेंगे उसे वह खबर पहुचाने के लिए ही तो किया असली महुतसब तो अब शुरू होगा हम जानते हैं लक्ष्मी जी लोगों के हित के लिए क्या आप अपनी कला को नए अंदाज में प्रसुत नहीं कर सकती ये लक्ष्मी सिर्फ देवताओं के लिए नाचती है उन्हीं के लिए गाती है आम मनुश्यों के लिए नहीं भगवान भी तो इंसान के लिए ये ना लोगों को जगाने के लिए अपनी कला को थूड़ा सा बदल लीजे फिर देखिये कितना निखार आजाएगा क्या हुआ अभी भी उनके बारे में सूच रही है पता नहीं डरती हूँ मैं कहीं उनकी बातों में खूण जाओं क्या हुआ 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 है क्या हुआ हुआ है क्या हुआ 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 है किसे ने जान बुच करी यांग लगाई लगाई कौन है मॉनीच किसने किया है ये मैंने लगाई यांग मैंने लगाई कि जिस घर में तुम दीव चलाती थे उसी घर को तुमने जला दिया तो और क्या करती कभी हम राजाओं की तरह हैते थे अंग्रेज आये और इस भूमी को दरित्र कर दिया उस पर दो साल हो गए हमें सुखे की मार से थे किसी दर हमने आदिया दूरी फसल गई वो भी अंग्रेज लगान के तौर पर उठा ले गए है अब तक तो मैं किसी तरह बच्चों का पेट पाती रही है लेकिन मेरा बेटा जोरी पे उतर आया है इससे बड़ी शर्म की मातर क्या हो सकती है जो हाथ देने के लिए उठे थे ओड़ी को चोरी करता हुआ है मैं देखते कि मैं मैंने सुचा आपमान के जीवत से सर्मान की मौत अच्छी है किया हो बेटा तो मैं बूख लगी थी मां हमें कहला दी और खुद बूखी रहती मैंने पडोशी के गर में खाना देखा तो मां के लिए लिए आया क्या ये पाप है कर दो बड़े बहिया अंच्छी अच्छी की अच्छी के अक्याद है कि आज अच्छी किरिए नहीं सोएगा, बांट दीजिये सब में, जैसा तुमका हो, चोरी करना पाप होता है बेटा, चोरी मतलब, जो चीज हमारी नहीं, उसे हाथ लगाना चोरी है, और हमारी हो तो, तो वो हमारा हक है, उसे नहीं छोड़ना चाहिए, रेडडी जी, आपने मुझे बुलवाया, मैंने इस महिने की पेंशन भेज़ दिया, रागवाचारी, जब तक अच्छी फसल होती रही, ये लोग तुमें इस समय पर लगान दे रहे थे या नहीं, बिलकुल दे रहे थे, दे रहे थे सरकार, तो जाकर अपने मालिकों से कह द हम उनकी हड्डियों का हल बनाकर अपने खेट चो देगे, और दुग न लगा चुका देगे, आप अधा गई तो, आने दो, मुझे उसी दिन का इंतजार है, समझे, जब तक सूखा पड़ा है, अन्रेजों को लगान देने की कोई जरूरत नहीं है, ये गाडियां नरसिमा रेड़ी को वापस भेज़ दो, हमारे गोदाम से अनाज निकाल कर प्रजा में बाढ़ दो, मैं अपने लोगों को, नरसिमा रेड़ी की तरहा, अंग्रेजों को लगान देने के लिए मना नहीं कर सकता, मैं भी नहीं कर सकता, मैं भी नहीं कर सकता, मैं भी नहीं कर सकता, मै कि अपना मदरास प्रेसिदेंशी एक साल में जितना टेक्स परती है उसमें पूरा लंडन पच्छेश साल तक बाइट के का सकता है कि यह दत्ता मंदलम से इतना कम टेक्स क्यों आया है वहां से शुरू से टेक्स इकटा करना मुश्किल रहा है सर रीजन रेनाडू की महिमा है सर कहते हैं वहां पैदा हुआ करगोश भी चीते से लड़ जाता अब बात यह कि वहां के पालेगार और प्रजा से परेशान होकर निजाम जी ने वह जमीर आपको सौप दिये अबी तो उससे दत्तमंडलम कहते हैं वहां अकसा सुखा पड़ता है लेकिन वो लोग किसी के आगे हाथ नहीं पहलाते हैं टैक्स तो वो देंगे लेकिन आपने माने करें ज़रूरत पड़ी तो उन सब को मार के टैक्स लियाओ मार तो वो भी हमें सकते हैं तो मासमुन्रों के राइतवरी एक ने उनके सारे पावर चीन लिया लेकिन लोग अपने पाले गारों पर जान देते हैं सच तो यह सर हमारे लोग भी उनसे डर के मारे कापते हैं तेल में वन सेंटम्स याला बड़ा नर्सिम्हडर वा उन सब के ताकत है सर तुम्हे उसे देखा है कभी देखा तो नहीं लेकिन उसके बारे में कहानिया सुनी है तस परास के उमर में गादमफोर्ट चीता मार के अपने कंदे पर उठा लाय था यू इंडियन्स और ब्लाड़ी बाबैरियंस मादवायर सुनी सुनाये बातों पर भरोसा कर लेते हो उसे एरिया को कलेक्टर नहीं बलकि चाहिए एक हंटा खोरा है राजा और काला उसका स्लेव इस पुनारश सेल्क के लिए विक्टोरिया शिप शे महीने से वेट कर रहा है हमारे पास रंग नहीं है सरकार रंग हम थुम को देगा ये ब्यान नहीं तोहा है हिंदू मुसल्मानों की बीच प्रेम का त्योहार आओ अगर मुझे पता होता आ पहारे उन्हें कभी नहीं आती और मैं यहां सिर्फ इसलिए आया क्योंके तुम यहां आने वाली थी ताके अपने मन की बात पता सब मेरे मा बाबा बचपन महीं गुजर के थे मेरे अपने सब मुझ से दूर हो गए मैं जिस किसी को भी चाहती हूँ उसे खो देती हूँ हमेशा इसलिए मैं देवता की शरैन में आ गई और अपनी कला से उंकी बूजा करने लगी मैंने दीखा है आपको बहुत महान व्यक्ति हैं आप मेरे पास मत आहिए बना आपको भी खो दूँगी तुम मुझ से दूर भी चली जाओ फिर भी मेरा प्रेम तुमारे साथ रहे है बोलो जैसे भागमती के नाम पर ये भाग्य नगर बना है वैसे ही तुमारे लिए वीर वेंकट महालक्ष्मी के नाम का एक नया नगर वसादू बताओ लक्ष्मी बोलो लक्ष्मी नाम के आगे नरसिम्मा जोड़ दीचे बस स्वामी नोसम के लिए को खाबर भेजती है नरसिम्मा रेट्टी वहाँ भी नहीं है और आज कार्थिक पूर्णिमा है उसे दीले पर दीपक जलाना है उसे याद तो होगा न वो हर कार्थिक पूर्णिमा के दिन दिया जलाता आया है आज भी वही जलाएगा नरसिम्मा रेट्टी को सबते पताने का समय आगया कल यग्य की त्यारी कीजिए अब ना यह सब क्या हो रहा है को यग्य होने वाला गुर्जी भी आए प्रणाम गुरुदेग आयुश्मान भुर्ण सीमा में अकाल पड़ा है वर्षा के लिए यग्य करना होगा चलो जैसी आपकी आगे तयाना जाओ नरसिम्मा जी मा ये वस्त पहन लो ठीक है मा बोलना आप बोलीना नहीं नहीं तू बोल मा पुष्मा को यग्य करना चाहिए नहीं तो फिर मैं कैसे तुमारा विवा बच्पन में हो चुका है सेदमा के साथ हो चुका है में नर्समा फिर पदा चला तुम्हारी कुंडली में दूश है तुम और तुम्हारी पतनी 24 वर्षों तक एक दूसरे को देख नहीं सकते थे वरना तुम्हारे प्राण संकट में आ जाते तो हमें तुम दोनों को अलग करना पड़ा दुबारा यग्य की घड़ी आते ही तुम्हारा दोश समाम थो गया सिद्धिमा के साथ तुम्हारा विवाख देवदाओं का निर्णा है जाओ आके बोलो लोगों के अश्रु मिटाने के लिए सिद्धिमा के साथ यग्य करो जाओ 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 banana जाओ झाल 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 मुझे आपसे कुछ कहना है कह सकती हूँ ये ब्या ये जाल ये ब्या आपकी इच्छा से नहीं हूआ है ना? बच्पन का प्या है इच्शा अनिच्चा का सवाली कहा उठता है? आपकी बात तो सही है पर मैंने तो बच्पन से सर्फ आप ही को चाहा है तुम्हें पता था कि हमारा ब्या हुआ है और क्या मुझे तो बच्पन से ही पता था बच्पन से लेकि आज तक आप ही मेरे संजार हैं आपके लिए नचाने कितनों से लड़ी मुझे यहां तक कि अपनी अम्मा से भी सब कहते थे कि अगर मैंने आपको देखा तो दोश लगेगा इसलिए आपसे कवे मिलने ही पाई आप यह के नहीं करेंगे नीन खुलते ही पहले आपके बारे में पूझती थी आपकी वीरता भरी कहानियां सुनकर बहुत खुश होती थी हर रोज आप जिस मंदर चाते थे मैं भी वही चाती थी जैसे आप पूझा करते थे वैसे मैं भी पूझा करती थी उस दिन उत्जब में जैसे ही मैंने आपको आते हुई देखा मैं सरूवर की और चली गए मुझे डर था कि अगर आपको पानी में भी देख लिया तो आपको दोश लगी यह 24 साल मैंने कैसे गुजारे सर्फ मैं ही जानती हूँ मुझे सिर्फ उस बाल का इंदजार था जब आपको जी भर के देख सको या के के समय भी मैं आपको देखने पाई इस डर से कहीं अब आपको देखे रोना पड़ो वहां लो देखते तो क्या कहते आप गए तो अब देख लो अब आपको देखे लो आप मुझे एक वचन देंगे मैंने अपनी सारी सिंदगी सर्फ आभी कुछ आए मैं आपको कभी नहीं रोकूँगी चाहे जैसे रहे लेकिन आप एक वचन देखे की मुझे कभी नहीं छोड़ेंगे आपको कर अवसे लोड़ेंगे क्या प्रावी कुछ आपको कभी नहीं परावारेंगे वेल्कम टु कोईल कुंटला सरकार स्वागण ये लाका बहुत ज्याड़ पीस्फुल लगता है सुब समाचार है तुमारे लिए अब तुम्हें फसल पर लगान देनी की कोई जरूरत नहीं है बस जमीन पर देना होगा बेजे में नहीं घुशी बात अब से फसल पैदा हो या ना हो जितनी जमीन है उतना लगान देना ही होगा सेरकार हब जो फसल का ही होगान नहीं दिया जारा ऐसे में अगर पैदाबार न होई तो कहसे संधिंग लगा तो फिर नुम्धूर इन मजदूरों को इनकी महनत का जोपनता है दे दोरा के बचाने। हम मजदूर? सरकार, ये जमीन हमारी माँ है. माँ के बिना कैसे जिएंगे, सरकार? जहां तक है तुम्हारे जमीन? उस पहारी तक है, सरकार. फुल पांच गाओ. अपने जमीन को बचाने के लिए तुम कुछ भी कर सकता है जान दे सकते हैं सरकर लिट्स प्लेया गेंग यहां से जितने दूर तुम दोड सकता है तौरो जितने जमीन पर तुम दोड गए वो जमीन तुमारी हुई भाट हमारा घोड़ा भी तुम्हारे साथ में दोड़ेगा अगर वो एक कदम भी तुमसे आगे निकला तो वहां से जमीन हमारी हो जाएगी लेकिन अगर तुम हमारे घोड़े से आगे निकल गए तो वहां से जमीन तुम्हारी तुम्हें शर्त मन्जूर है कर दो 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 पर जो किर पड़ा तो गया कल्या कई भैस पाने में सरकार लगता है अपना घोडा मैसोर से पहले नहीं रुके गा हाँ रॉन्ड यूप सरकार लोड़ा यूप पोटो सो बया, येलो. आराम से. रिट्टी जी आपने बोला लगा नहीं देना लेकिन जैक्सन सर बोलते हैं आप तो पालेगार हैं ही नहीं यानि नोसम का आपको गोग लेना नए डलहौजी लौग के मुताबिक रैर कानूनी है तो आप इस जमीन के कानूनी वारिस नहीं हुए मेरी विरासद पे सवाहर उठाने वाला तू हो तको यह मेरेता व बेलायत गए थे तो उनन से तू पएदा हुआ तो पेदा हुआ था या तिराबग्स तू पाइध है पेटा है नवाद है vul 11 कोझ फिसवर्ट कैन लाजरें के नहीं है ड़õ नाहीं arte नहीं हो कोथिस है पुँआ होता है समीन स कर फासल तक सब हमारा है वसीना हमारा है खेट हमारी है पीछ हमारा है भाणी हमारा है ये भर्ती हमारी है इसका अनाच हमारा है तो फिर हम तुझे लगान क्यूं है हम इस धर्दी की संतान है इस मिट्टी पर हक हमारा है तो पेर हम कुझे लगान क्यों दें शुबया सरकार इस भूमी पर हल किस ने चलाए उन ने चलाए तो इसकी पैदावार पर किस का हक है सरकार रुप जाए जरा भीर तो देखिए देखिए चारों तरफ यह समय ठीक नहीं है चलिए प्लीज कम अपना सर जुका जुका अब जाए और ध्यान रहे सर उठाने की गलती हर्गिस मत करना अब सीधे लंडन में ही सर उठाना वरना बच्टाएगा यहां दुबारा कदम रखा तो सर काट तूगा सरकार गोड़े ने क्या किया है नर्से मर रेड़ी ने इसके दिल में डर बहर दिया है जब भी हम इस पर बैठता है यह हमें उस डर की याद दिलाता है इस नर्से मर रेड़ी को मारने के लिए मद्रास से पठा लें बुलवा लें सरकार मद्रास की ताकत हमारे दम से है मारना हमें नर्से मर रेड़ी को नहीं उन गोलामों में सर उठाती हुई बगावत को है हम दिखाएगा उन्हें डर किसे कहते है फिर देखेंगे ताकत किस में है उसका एरिया छोड़ दो बाकी पूरे दत्र मंडलम से टैक्स की वसूम दो और देहुए सभी लोगों की चीख है उसके गाउं तक जानी चाहिए इतनी तैशन भेला दो के उसकी हिम्मत ही डूट जाए हरुआ पादर छो पादरो फोड़ो छोड़ो छोवगे सकाथ सुनाए तुमने लगाम देने समना किया है अपना लुटाओ एक मुठी धन भी हमारे हाथ से जाना नहीं चाहिए और बाव तता मंदलों टैक्स सब रेडी है साँ सिर्फ एक एरिया को छोड़ का पड़ा मालिक बोलिए मालिक कल जंगम मलाया जी बड़े पैवाने पर भूमी पूजन करने वाले हैं आकाल के कारण जिनकी शादियां रुख गए थी क्यों न वो भी संपर्न कर ले जरूर ये शुबामंत्रन आप मेरे बड़े भाई को दे दीजे जैसे आप गेच्छ जंगम मलाया जी सरकार मैखल जगनात मंदिर अपनी पूजा करने जाऊंगा जी आप उसी समय अपनी भूमी पूजन का शुबारम कर सकते हैं जो आग गया सरकार ओ बनना सरकार नोसम के लिए से हमें इस बार जितनी भी पैंशन मिली है वो इन जोनों को शादी के उपहार में दे दीजिए जी सरकार पैंशन हाँ ओ देखो तो सही पैंशन लेने आया था मिल गई ना पैंशन तेख लिया ना पोल दिया नरसिमा रेडी को हम उसे बालेगार नहीं मानते क्योंकि उसे तो गोट लिया गया था इस कुप्ते को समझ भी निया कि पैंशन नहीं मिलेगी पूरा सिर्मून तो दुबारा यहाँ दिखाई नहीं देना चाहिए अरे अरे पहले भगवान को भोग लगाएंगे उसके बाद ही हम खा सकते हैं करें बूक लगी है माँ अपने फसल की पहली कटाई देवी मां को और पड़ करें को जिया तुन कि नहीं कि इस प्रचितय के तुन वानुखम कि अधनलिए। कर दो लगता इस बार फसल अच्छी हुई सोजा सरा अनाजगरी में डाल दो सरकार, सरकार, दो साल बादिती अच्छी पैदावार हुई है हम ठोड़ा ठोड़ा करके लगान भर देंगे क्या, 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 याद है आपने कहा था ये फसल हमारी है ये धर्ती भी हमारी है इतनी हिम्मत कहां से आगई पे मुझे अगर हम छासटगाओं की पैदावार भी ले जाए तो एक साल का लगान रह जाएगा सरकार, सरकार पूरा अनाजग ले गए तो हम लोग क्या खाएगा अगर भी जाएगा ओके इनको अँआरा बिटिश रोल संचाओ रागवचारी की सारकार, सब ध्यान से सुनो बिटिश सरकार ने नया कानून पास किया है आज से गाव में जिसका भी प्या होगा उसकी तुलन पहले कोरिल साबों के साथ सुई इससे तुम्हारा ही फायदा है इससे तुम्हारा काला नसल कोर हो जाएगा सबसे पहले हम इन दस तुनहनों के साथ सुईगा ओ, डर क्यों रही हो हमको सब एक साथ थोड़ी चाहिए रोज रात एक काफी है तुम सभी काववाले फैसला करो कि कब किसको भेजना है और अपनी फसल वापस ले जाओ तुम लोग फसल दोगे या फिर लड़किया अरे रोख क्यों रहो सरकार ने कहा है कि लड़कियों का लाब फसल से चुकाएंगे लड़कियां दो फसल ले जाओ सरकार फूप तो हम धिर भी सहलेंगे बेजसती नहीं सहबाएंगे सरकार वाणाज ले जाओंगे सरकार अबर वाणाज ले जाओंगे after all औरत के इज़त के वास्ते तुमने चयासत गाओं की वसल कुर्बान कर दी यू ब्लोड़ी बार्बारियू ॽज़र्स मूवज पुर्य औरत के फसल कुर्द इस कुछ कुछ कि यहां कर रहे हो बेटा कि बस्वया कि पापस रखे माफ कर दो सरकार छोटा है फिर से चोरी मैंने चोरी ने कीमा यह हमारा है यह लोग चोरी करके लेके जा रहे है अगरसल नहीं बोलते बेटा वापस रख दे नहीं रखूंगा अजया बेटा चोड़ो पे चोड़ो वापस रख दे बेटा कोड़ो वापस रखूंगा कोड़ो वापस रखूंगा कोड़ो वापस रखूंगा कोड़ो वापस मुआर chicken कोड़ो वा मिन पापस रखूंगा कोड़ो वापस रखूंगा कि झाल, बाbn से झाल, झाल, झाल! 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 हम हमको को जगना में ही रहेंगे कि यह थी एह तक तम्हें वक्त दिया। आने दोसे, हम कोई हल경तला में ही रहेंगे मास्खेम के खाम, उसे बोलो हमारा पाउप पढ़के पाउप भी माँगे, उसको अपना खुलाम बना कर जिन्दा छोड़ देगा, वन्ना उसे भी जही चला देगा तुम्हरे सामने, वन्ना, सरकार, ठिंडोरा पिठवा दो, इस दत्ता मन्लम के गाउं गाउं, कली-कली, घ घर घर में ये एलान करवा दो, कल शाम से पहले, उसके घर में घुजके, उसका सर काटूंगा, और रेनाडू का बच्चा बच्चा ये अपनी आखों से देखेगा, इस वासूम की चली हुई मुठिया साक्षी है, और सूली पर चड़े ये किसां साक्षी है, इन दुलहनो की आखों का आखों के आशसू साक्षी है, ये पच्चारी नरसिम्मा रडियू से उर्टियू ड़न देगा, अई वो गड्जा कमारी मों का ता माशा डेखना! जटसन अमरहे, होना दोसे! कर दो सकते हैं कर दो सकते हैं जी आड़ खादू ही आया है! करिंग से ओते हैं? झाल कि रखर एंग सिर्थ, आप रर करा बंग सो टॉप पैंग, आप एंग एंग सर लोग एंग, उड़ एंग एंग, झाफ एंग, एंग, एंग सकतना में, एंग, एंग साइब एंग! झाल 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 हपर अखिया है? झाल डड़ा झाल पर दो दो झाल एदो! झाल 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 वह दो जो जो करना। झाल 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 सरकार दक्ता मंडलम से लूटा हुआ पैसा ट्रेशरी में नहीं है सिर्फ आट सो पांच रुपया दस आना और चार पैसा मिला है सारा मदराश जा रहा है जाने दीजे सरकार उस जैक्सन से भुक्ती मिल गई इतना ही काफी है काफी नहीं है सिर्फ उसकी मौद काफी नहीं है हमें हमारी संपता भी वापस चाहिए वो हमारा धन है हमारा स्वाबिमान है एक खास का तिन का भी हमारी समीन से नहीं जाना चाहिए सोजर्स, on the alert दो, सब्सक्ता तो, सार्द काफी रगला है सब्सक् काफी है मच राहण ऐसे बातां कि आपना है? भगवान नर्शिमाने अवतार ले ले लिया है सरकार हुँँआ एच हुँँआ वाच जो कहानी आपको मनगरंद लगती थी वो अब साच हो गए कभी हिरन ने कश्चप नाम का एक राक्षास हुआ करता था जो अपने आपको अमर मानता था अपसन अमर है उसे मारने के लिए भगवान नर्सिमा खंबाचीर के प्रगाठ हुए उसकी मृद्यो ना घर में हुई ना बाहर ना तीन में ना रात मैं आ धर टी पर ना आगाश में संग्ळार हुआ उस्का वो अवतार संग्ळार से खन्ड हुआ यह अवतार संग्ळार से शरू हुआ। श TORKST!! बुल्षिट ये अव्तार जिसने एक महासमराजय को ललकारा है उसका अंजाम इतिहास में लिखा जाएगा Soldiers, for the queen, crown, and the country Lord Narsimah का अफदाल No, label him a decoy उसने सारे के सारे पिटी सामराजय के खसाने लुट लिए वो देवता नहीं, एक टाखू है मैं इस Narsimah Reddy को देखना जाता हूँ एक चित्रकार से उसका चित्र बन्वाओ जिसने उसे देखा हूँ ये लेटर लंडन पोचने से बेले मैं उसे मरा देखना जाता हूँ Sir, 57th Regiment, 300 Soldiers, ready तब तयार हो जाँ, Narsimah Reddy के चार टुकने करना दिंक तुक्रे दत्तामनलम के गाहों में फेख दो और जोथा उसका सर मेरे पास ले आना Soldiers, advance! मुझे भविष्य में युद्ध दिख रहा है और मुझे भविष्य में एक स्वतंत्र भारत दिख रहा है साहिरा, इस धर्ती पर सारे युद्ध सत्ता के लिए हुए है स्वतंत्रता के लिए ये बना युद्ध है इस युद्ध को तुमें चीत रहा होगा इस युद्ध में जीत हमारी ही होगी लोगों के अंदर तुमने वही ज्वाला जगाई जो तुमें है एक बच्चे में निर्भैता जगा कर उसे मुठी बंद करने की शक्ती थी तुम्हारा संकर्ष समाप्त हुआ अंग्रेजों की गर्दन काट कर तुमने असली युद्ध आरंब किया है कि तुम्हें विश्वास है कि पालेकरी कत्रित होंगी और सब लोग तुम्हारे साथ जाएंगे तुम चाहते हो कि तुम्हारे दिखाए रास्ते पर हम सब चलें हमने विद्रो नहीं किया इसका मतलब ये नहीं कि हम में हिम्मत नहीं अंग्रेजों से बगावत करके बड़े-बड़े महराजा मिट्टी में मिल गए तुम किसके दम पर लड़ोगे बताओ प्रजा प्रजा ही लड़ेगी ये यूद प्रजा यूद लड़ेगी मैं कुछ समझा नहीं राजा राजा से लड़ता है सैनिक सैनिक से लड़ता है कभी प्रजा को सरकार से लड़ते देखा है कभी सुना है जो सुना नहीं, वो अब होगा. हम चाहें तो कर सकते हैं, अधिकार नहीं हैं, तो क्या हुआ? लोग अब भी हमें अपना नायक मानते हैं. हम लड़ना शुरू करेंगे, तो लोग अपने आप हमारे साथ खड़े हो जाएंगे. लोग इस लड़ाई को करांती में बदल देंगे. करांती आंदोलन बन जाएगी और आंदोलन यूद्ध. प्रजा अगर साथ लड़ेगी, तब जाकर इस धेश को स्वतंत्र दाबे लेगी. पहले हमें आने वाले संकट से मचने के बारे में सोचना चाहिए. अल्लारणी, हम सबने मिलके जो निर्णे लिया है, वो अपने भाई को बता दीजिए. भाई मेरे, तुमने जो ख़जाना लूटा वो गाउँ वालों में तो बाट दिया, पर तुम्हारे कारान हम सब अंग्रेजों के दुश्मन बन गए. इसलिए हम सबने मिलके एक निर्णे लिया है, हम अंग्रेजों से बात करेंगे कि तुम पर कोई मुसीबत ना आए, बस तुम्हें उनसे ये कहना है, कि जो कुछ भी हुआ, उसमें तुम्हारा कोई हाथ नहीं था, और मेरे ख्याल से तुम्हें शमा मांगे हैं जाएगे. भूल जाओंगा, आप मेरे बड़े भाई हैं, शमा मांगने पर अपने भाई का सरकार दोगे, ये कोई बैलों की दौड नहीं है, नरसे मारेड़ी, बैलों की दौड नहीं है ये, तीन सो तोपों और फिरंग्यों के साथ युद्ध, पर तुम्हारे साथ कोई नहीं, यहां उपस्तित कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देगा, नरसे मारेड़ी, तुम अकेले क्या कर लोगे? मैं लड़ूगा. हाँ, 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 ह हुछ गदाव कि है तर ला पता है जांथा तैन तर रोर आएगा तेका तैं से ट brush अपना हल लाँ अपना अनारा खुद काया है आपना ऑना एक हे चुछ पर रनाँा अठा है को ड़े की तरह दौ कता हूं और लड़ते हुए मरने से पहले कम से कम लड़ को मा सकता आप आगे बढ़िए सर्कार, मैं आपके साथ भूड़ से इन a सकार कि अऴ्य जय कर दो से वांगे हुए म लड़ किःना मम मातवी करता हुए मातवी उड़ मैं, आपके बढ़ से वांगे हुए मिढ एपके जम बढ़ you जो एए! क्रिवजिए गड़. करेंगर भीच्स कारण फड़नी बाओ करेंगर झाल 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 लेकर ने डोल लेकर आपने T defined विल्डेप खौरी नर्शेफ लेड़ ले सी भीसफ चाही बेड़ नरा सिम्हा रटे, लेकर दूल सुम्हा सुझा रटे नेफ फजी बिद्य। उन्यूल सुम्हा लेकरियर लेकरे लुरिप रजब मंध्रास प्रिश्टेंजरी अवाव और और शौर्ण कुलाँ प्रिप्र अच्छें के अच्छें प्राइब I repeat, Narasimha-Rendee, surrender! Fire! वास्टोसासे लो! वात्तरीक! के रिखन आकावाया! ठंध posición! bows झार्णي! रेनाडू के वीर यो भाव ये युद अपने लिए नहीं लड़ो अपने भाईों के लिए अपनी माओं के लिए अपने बच्चों के लिए लड़ो जाहे इतिहास हमें याद रखे या नहीं लेकिन आज इतिहास हम से लिखा जाएगा हम उनके लिए सिर्फ चालिस आमादे जरूर हो सकते हैं लेकिन इन्ही चालिस ने तसामराच्ची किरा दिया इतिहास इसका गवा होगा युद का मैदान तुमने नहीं देखा तो क्या हत्यार उठाकर कभी नहीं लड़ा तो क्या शिकार करना तुमारे लिए नया नहीं है वैशी धर्म्दों को मारना तुमारे लिए नया नहीं है चलो शिकार करें यह धर्दी किसकी है यह यूद किसका है पिजह किसकी होगी इंट एंट एंट एंक आए एंक आए हैular है cake सबस्तक है एंक प्राइब कहныत dijo अर्शलिक, टॉर्ण! झाल प्राइब वाल उल एख बाख टाए जो और मारीफ जो कि बाख आए भोले नहीं है दिए मारी में रखशा करना जा करना जो ब의 हमय के बढєं़ के जाखने ले शेणë जा हूओ झाथा सुल 술ण के जा होग। तर आह झाणे ले शे के जंडे इसे धर परहा थार विए पीष पिसिजवर झाल रे ही जा इनम केऊlingen शेको निए भाल धाने! भटी मेर प्रखेंआ! तेके नहाइआए वभट! तेके उहाइआ! यिराज़न विर जोला कर दोला कि उनकति रइंड थाया विराज ए। आप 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 पżeliग जाप, चाहिप आप आप अँछ आप झाप €्व्प्ट वरो आप सिद्धुमा, पस थोड़े हमत और बेटा कि अपयर दोड़े हमें आफि रहां क्याओ रहां कि अपयर वार क्या रहा रहा कि रगा जब अपया कि भूआ कि अपयर जब सतना जफ जब सतना कि जफ़ कि जब हो जयी एँ घान पर वसी हाँ कि जब हो bueno सुर्या, सुर्या, हैसी ही मौत मैं जाता सुर्या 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 य trad ऴि सुर्या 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 अच्छ। अच्छ। पिर्याओ वान स्च्छ। आँ वान नच्छ। तुम्हारा साथ नहीं दिया पर तुम अकेले डटे रहे वही तीन सौ फिरंगी तुमसे डर गए और जिस पल मेरी मदद मांगने आ गए उसे पल तुमने उनहीं भी चीत लिया और मैं तुम्हारे इसी चीत को अपनी आखों से देखने आया हूँ साइरा नरसिम्हा रेटी तुम मुझे पसंद आये अफकु राजु पर तुम मुझे पसंद नहीं हो जो कुछ मैं करना चाहता था तुमने मुझे से पहले कर दिखाया जहां पर मैं रुका वहां तुम आगे बढ़ गए इसलिए तुम मुझे बिलकु पसंद नहीं हो एक दिन इस संदोलन में तुम से आके निकल जाओंगा और मैं खुशी से तुम्हे जाने कूँगा सहीरा, सही सहीरा सहीरा, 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 सहीरा तुमारा बीटा स्वस्तांतरता के लिए लड़ने वाला कभी मरता नहीं सुबया मेरे बेटे का नाम होगा सुबया उसका सर बस आ रहा है सरकार, उसे एक सर के लिए इतनी सारे कितकियों मंड़ा रहे है अ अ एक संदेश भी भेजाए सरकार आ आ आ आ आ एक आदमी को मारा तो मुझे डाकू कह दिया अब की बार तीन सो को मारा है तो समझ जा ये एक अंदोलन है स्वतंत्रता के लिए जन जन का आंदोलन आज के बाद जहाजों में भर के हमारे सफेद का पास विलायत नहीं जाएंगे तुम्हारी सफेद चम्णियां जाएंगे अपनी भारत भूमी पर खड़ा मैं तुम्हें साफधान करता हूं मेरा देश छोड़कर चले जा वरना युद्ध होगा तुम्हारा शुक्चिन तक मच्चारी नर्सिम्हा रेड़ी Stop reading! Who the hell is this Narsimha ready? Sakar, Narsimha ready kachutra pan gya Kuchh नहीं लिखा इसमें वो हमारे सामने खुद आके हमें चितावनी दे के चला गया यद शुरू कर गया है सरकार तुम्हारा शुम्हारा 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 मैं खुश हूँ कि आप लोग हमारे साथ चुड़ गए अब हमारा विद्रो जन जन का अंदोलन बन जाएगा अब आगे क्या करना है हम अगर अपने किलों से लड़ते रहे तो इसे पालेगारों का युद कहा जाएगा लोगों के साथ रहकर लड़ेंगे तो ही ये जन अंदोलन बनेगा हम प्रजा के साथ ही रहें सिद्धमा क्या आज तक मैंने तुम से कभी कुछ मांगा है कभी नहीं यहां क्या कह रहें क्या आज तो मुझे एक वचन दोगी कहिएगा क्या तुम मेरी तरह लड़ सकती हो मेरी जीवन संगनी तो तुम होई लेकिन क्या तुम मेरी संगर संगनी बन सकती हो मतलब आप यूद करेंगे अंग्रीसों से और मैं जीवन का यह यूद बेना आपके लड़ने के लिए तैयार रहूं यही नहीं मैं लड़ूंगी आपकी मह और पीटे दोनों का ख्याल रखोगी अकाल मिटाने के लिए हमारा मिलन हुआ था और आज देश के लिए हमें अलग होना होगा मेरे स्वाभिमान और संगर्श के लिए तुम बच्पन से बलिदान देदी आ रही हो इस जनम के लिए क्या तुम मुझे शमा करबाऊ यह क्या रहे है ऐसी बात मत कीजिए सब कहते हैं आपका प्यार कोई और है और मैं भी जानती हूँ कि यह सच है लेकिन मैं आपको रोकूंगी नहीं यह धर्दी और यह लोग इनको आपकी जरूरत है ना चोड़ने का वचन दियतना आपने आपके वचन को कभी तूटने नहीं दोंगी आज मैं आपको अजाद कर रहे हूं निश्चन दोंगर लड़ीए युद में साथ लड़ रहे हैं लोगों को मिसाल देने के लिए उन्होंने सारे रिष्टे त्याग दिये हैं मेरे साथ चलिए अलसभा से पहले आपको कोथा कोटा जोड़ने का आदेश है हुजए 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 आफ इसे आफ दोच वह श्रकार की तरफ से मैं आखरी बार पूछ रहा हूं वो नरसमारे डिकाहा है पता दो हमारे दिल मेरे रहते हैं वो हमारे दिल मेरे रहते हैं वो शूट दें हंज हम कितने लोग है उसके साफ यही कोई सौदोस होंगे साइरा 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 हम अंदोलन से कभी चल नहीं करेंगे नहीं कभी से चोड़ेंगे जब तक भारत मां बुक्ष नहीं हो रागी साइरा भात भास ? बाइ साम। उन्हें कैसे कुदा कि हमने उसे कड़ बाखी ले में छुपाया है नर्सिमा, सुलो, भाईया से भूल हो गई उन लालच में पढ़ गारते बढ़ जाओ सामने से मजीद पार उने क्षमा करतो भूल क्षमा की चाती है विश्वास खात नहीं ए, तुने के वल भाई से नहीं वलकि आंदोलन से चल किया बड़ी मा, आप जैसी माता से जनम लेकर भी इसने अक्षम में अपराद किया है इसे क्या सजा देनी है, यह आप पे है दीदी, मेरी खादिरे से शमा करतो चार महिने से हम उसे जंगलों में दून रहे हैं पर उसका कोई पता ने चला उसे जिंदा पकड़वाने वाले को पाच हजार का इनाम दिया जाएगा जानता हूँ वो कहा है? कितना दो गे? अभी और कितना दूर चलना पड़ेगा? बस आगे लाइसा तो पूरा भीलेगे ना? जितना बोला ता उससे ज्यादा ही मिलेगा चलो कितना उसक्ता प्यादा है मैं आपके लिए इदर आया था और यापके सर पर लगे इनाम के लिए द्रोगी दे दिया इनाम मैंने इसे तुम हो काँ राजय पांडी कहां से आयो तुम वीरों को जन्ने वाली तमिल भूमी से लेगन यहां क्यों आयो आप छे महीनों से गोरों के साथ अखेले लड़ रहे इसलिए आपका साथ देने चला आए मुझे रख लीजिए लक्षमन की तरह हमेशा साथ में रहूंगा चाहे वीरता में हो या वीर गती में इलड़ा तुम तमिल हो और हम तेलगु लोग साथ कैसे लड़ेंगे भारत महां हम दोनों की माह हैं तो यह मेरे भाईू है कुछ आपका नाम जन सकती हो लक्षमी आपने तो अंदूलन में नहीं प्राइब हो सकता है हम लड़ लेंगे भरूसा रखिए नरसीमा रेड़ी के बारे में कैसे जानते हो नरसीमा रेड़ी को तमिल आट में सब लोग जानते हैं गाओं गाओं में इनकी बहादूरी के गीत काय आपका नाम जन सकती हो लक्षमी आपने तो अंदूलन में नहीं प्राण भूब दिये उनके बारे में ऐसे गाया जैसे आप उने जानती हैं मैं भी तो इसी का इसा हूं और वैसे भी उनके बारे में कौन नहीं जानता श्यमा करना आपकी अनुमाते के बेना आपके साथ गाने लगी सिर्फ साथ गाना काफी नहीं है युद में अपना कोई वीर भेजिए मैंने तो युद के नायक को भीज़े मैं उनकी पत्नी हो क्या वो भी यहां मैं उनके लिए बाधा नहीं बनना चाहती थी इसलिए उन्हें आजाद कर दिया उनके बिना जीना आपको मुश्किल नहीं लगता वो मुझे जीवन भर का प्यार पहले ही दे चुके हैं सहीगा मुझे भी आपका बेटा क्या मैं किसे क्या देना चाहिए भगवान सब जानता है आपको परिवार का भार दिया और मुझे आंदोलन को लोगों तक ले जाने का सहीगा क्या हुआ आज से ये रेनाडू की भूमी स्वतंत्र है अपनी मात्र भूमी से एक एक अंग्रेज को खदेड़ दूगा पता दो अपने लंडन के आकाओं को मैं रेनाडू का नया महराज हूँ पता दो कि अगर मेरी धर्ती पर पाव रखना है तो उन्हें मुझे लगान देना होगा अब तुम अंग्रेजों की नडाई गुलामों से नहीं स्वासांत्र भारत वासियों से है इसे पहले कि लंडन तक बात पहुचे इसे रोकना ही पड़ेगा ये हम कैसे करेंगे मां आप सब अचानक यां हमें लगा कोई अन्होनी होने वाली है नरसिमा पूरे परिवार को तुम्हारी चिंता हो रही थी इसलिए हम तुमें देखने चले आए तरने की कोई बात नहीं है मां जैसे पलके आँखों की सुरक्षा करती है वैसे ही इसे ना मिन मेरे लिए प् रहनाडू का राजय एक हो सकता है और वो हूं मैं आउकुराजू मैंने तो सोचा था आउकुराजू मर गया आज पता चला वो जिन्दा है मुझ से हाथ मिला लो दोनों मिलकर राज करेंगे कैसे नरसिमा रिटी और उसके परिवार को मिटा कर और उसके बाद कोकरेन का दस्तखत किया हुआ राजी नमाएगे हम इस विद्रोह को दबा पाए तो रेनाडू के दो हिससे होगे पुत्तर का राजा मैं और दक्षण के राजा तुम बनोगे पर हम दोनों काफी हैं हम जैसे कई और लोग हैं सेना में बस तुम जैसा एक साथ ही चाहिए तो बताओ कब करें आज रात को जो भी करना है आज रात को ही करना होगा बसे रेटी आज रात को आदी रात को जब सब सो रहे होंगे मैं के लिए के द्वार खोल दूँगा मेरे आदमी अंदर आ जाएगे नरसिमा रेटी सबसे आखरी वाले कमरे में सोता है सब अपने कमरे में सो रहे होंगे तब मैं अंदर से धर्वाजा खोल दूगा पूरब वाले कमरे में उसका अंगरक्षक राजा पांडी सो रहा होगा उसे मैं मारूंगा भलोषक परीद सबत्सक्राघ भांड़त्षक, तरक्षक राण्altetर हो भाजा गते कर दो दोखेबास अपने राजा को दोखा देगा मैं अपने राजा को कभी दोखा नहीं दूगा दूश्मनों से लड़ने से पहले आस्तीन के साफ को पैचानना ज़रूरी है तुमारे ज्छल के कारण हमारे कई साथी मारे गए उसी वक्त मार देना चाहिए था तुम्हें लेकिन तुमारे जहरीले एरादों में और कौन-कौन शामिल है ये जानने के लिए मैंने ये खेल खेला अब खेल खातुए अना सीने में नहीं वो तो वीर की मौत होती है ये पापी सौगंद खाकर मुकर गया है ये दलवार इसकी गर्दन में गुसा दो अब कराजू अब कर दो हुआ कर दो है शमा मांगने वाले का मर जनाए बहतर है बसे रेट ये अब आशनर सिमा नायक हो तो तुम जैसा एक एक दोही को ठोणके मार दिया एक द्रोही अब भी बाकी है वीरारेटी जब तक डर और लालच है ऐसे लोग रुकावट बनते रहेंगे मैं तो इसे वही मारने वाला था लेकिन फिर मुझे तुमारा ख्याल आया इसे क्या दंड देना है ये तुम सोचो तुम से नहीं होगा मुझे पेचोड़ दो मुझे वही जए पेचोड़ दू है आतमकर दो से आतमकर दो इसे कर दो कर दो कि लक्षमी लोगों को भड़काती है आजादी के गीद काती है नचनिया है तलवार युद जीत सकती है लेकिन कला युद छेट सकती है ये नर्सिमा रेड़ी से खतरनाक है सरकार ये नर्सिमा रेड़ी की प्रेमिका है ये लोगों को अपनी कला से भढ़का रही है आज हमारी भी आग भढ़काएगी बिना कपड़ों के रांग बचारी कम से कम मैं अपने आखें तो सेंख लो ये शरीच तिर्फ नर्सिमा रेड़ी के लिए है कोई और इसे छूने की जुर्रत नहीं कर सकता हूँ क्या लगता है नर्सिमा रेड़ी तुझे बचाने आएगा सरा अपने चारों तरफ तो देख बारूत से भरे ये हजारों पक से युद्ध के लिए नहीं नौर संगहौर की तत्त मंडलम में कोई सवेरी का सूरज नहीं देखेगा तेरा नर्सिमा रेड़ी भी नहीं कोई रास्ता नहीं है तेरे पास चल नाच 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 हर जीवन का महत्व होना चाहिए हर मृत्यू एक नए जीवन का शुभारम होना चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष पा लिया उस दिन अपने मृत्यू का उदेश भी पा लिए है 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 कर देंगत कर दो कर दो और कर दो झाल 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 जाजमान, बृतक का नाम बताईये? लक्ष्मी, लक्ष्मी नर्समारेटी च्ष्मी नाम बता झाल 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 एक औरत ने सुईसाइड ब्लास करके हमारे 300 सिभाईयों का उड़ा दिया 9000 लोग इस एक आदमी के साथ क्यों खड़े हैं? What is happening? Freedom fight. वो समझता है कुछ चुहों के साथ मिलकर वो जनांदोलन छेड़ देगा हमारे खिलाफ कैसा जनांदोलन? My lord, शेरों की सेना से डरनी की जुरूरत नहीं अगर उसका नायक चुहा हो. लेकिन चुहों की सेना का नायक शेर हो तो डरने की बात है. वो हर चुहे को शेर बना देगा. इस वीर तिलक से तुम्हें भारत मा के माथ्य पर आजादी का सिंदूर लगाना है. युद्ध का ऐलान करो. उसे समझाते के लिए बनाओ. अगर वो मना करें तो उसे मात डालो. जाओ बीटा, रण भूमी में विजय हो. बात्र भूमी का रण चुकाने का समय आगिया है. अपने रक्सियाच, अमारे इस भालंदेशको, हमेशक लिया असादको. शेयाँ! शेयाँ! प्रपार अच्छियाँ! प्रप्वार अच्छियाँ! वियाँ! प्रपार अच्छियाँ! लद सस वा हम अुच्छ छाय शायर्स हाँaround हुआगा फेल करभ़स कर दो हुआ कर का हुआए हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है डावा बोठान से को रह रहां ओम से कि वह झांड़ी से करले फड़ा मेंगाु बढ़ा खड़ा प्रेश से से के वह झांट कि विख जे एंजाव रहात ही करे अर चाई सर्ब स्टक्ष घुट हो ही करे दूढकि रहा हुआ जाल हुआ हुआ होआए करे दोत करदा सरा करेद लिए कर दो! कि अी को लुटेए कि अाथा बंटम माढ आसे अ कर लाव कि अमं जा जा ना इसाह आना, आसे हाई! आसे ही हैं यह बंटम मी बंटम आसे शालोोग आसेstill मिएपे ही रह on बेख़ बेख़ धना को अबेगा हुआ से अबेख़ नहां झाल प्रवार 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 प्रवा आग राव Rग्झ न वरी वार्यार्या उके डॉष्पू है? हमार्यार! हर्यार! हर्यार! दोली的 गड़ble हर्यार्यार! रुष कुछלब जास झाल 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 3,000 of the men are dead, sir 10,000 of our men have died You tried to hide this from me What about Narasimha Reddy? He's very badly wounded, sir Sir, he's not Narasimha Reddy is not just one name It's not just one name It's a rule of freedom He took us with 40 people with him He took us with our 300 people with our 4,000 people If this country knows that he took us with 10 people or 5,000 people with his Triana 4,000,000,000,000,000,000,000,000 Or 4,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 new people You know not just one library सुझ Mr. Veera Reddy तुम मेरे शत्रु हो और मै तुमारा सुना मैने तुमारे बारे में तुमारे साथ बहुत बुरा हुआ सुनकर तरसाया सुना तुम्हारा एक बेटा था जिससे तुम बहुत प्यार करते थे और उस बेटे को नरसिमा रेटी ने मार दिया उसना विश्वास खाथ किया इसे लिए नरसिमा रेटी ने मार दिया उसे ब्लादी ब्लॉड रिलेशन्स, हमेशा नाइनसाफी की वजह बनते हैं। मेरा तो खुन खुल रहा है। पता नहीं तुम इतने शांत कैसे हो, वीरा रेड़ी। मैं यहां पर तुम्हारा फाइदा उठाने नहीं आया हूँ। परान के खोल कर देखो कौन तुम्हारा फाइदा उठा रहा है। सोच के देखो, वीरा रेड़ी। स्वामी, युद्ध में क्या हुआ कोई ठीक से बता नहीं पा रहा। मैंने सुना, मेरा बेटा शहीद हो गया है। मुझे बहुत दर लग रहा है। आज कार्थिक पूर्णिमा है। जगना तिले पर दिया जलेगा। कहां जा रहे हो नल स्वामा। अज कार्थिक पूर्णिमा की रात है। तीले पर दीप जलने जाना ही होगा मुझे। क्या तुम्हारा जाना इतना जरूरी है। फिरंगी पहले ही अफ़ा भेला रहे हैं कि तुम मर चुके हो। आज हजारों लोगों की आखे ठीले की और बड़ी आशा से देख रही होंगी। और उन्हें ये दिखना चाहिए। कि हम युद्जीत गए हैं और हमारा अंदूलन जिन्दा है। अभी तुम जरूरी हो वो तीप नहीं। नहीं, वो विश्वास जरूरी है जो लोगोंने हमें दिखाया है। आज उस दीपक का चलना जरूरी है। मुझे लग रहे हैं कोई अन्होनी होने वाली हैं अंदर से मारेटी। अंदर से मारेटी विल्कुल सही कह रहे है। विश्वास नहीं मरना चाहिए। कोई अन्होनी नहीं होगी। मुझ में भिरोसा रखो। थम्होनी झाला जरूराण होगी। मैं अन्होनी कहने इसा रहे हैं रहे हां काच्रोंल मैं अंदरी कोई यृट सिद्धबा कैसे हो सिद्धबा सिद्धबा कैसी हो तु ठीक तो है न हाँ लेकिन इस समें तुम यहां क्या कर रहे हो के सिर्फबा के सिर्फबा ठीक राइचा अजन सिर्फबा अजनाब चिंग ओल के सिर्फबा क्या हो गया? वीरा रेडी? क्या हो रहा आपको? चक्कर क्यों हो रहे? इस समय तुम्हारा यार है न ठीक है? निको यहां से, जल्दी करो. आपको एसे छोड़के नहीं. जाओ. दीपक जलना नहीं चाहिए. उसे जिन्दा परेगो. संभड़के. सिद्धमा, यह रास्ता कोई नहीं जाने का. तुम इस गुफ़ा से निकल जाओ. जल्दी करो. मुझे यही रहने दीजिए. नहीं सिद्धमा, उस दीप को जलाना ही होगा. तुम्हे इस दीपक को संभाल के लिए. जाओ. संभाल के लिए. मेरी चिंदा मत करो. जीवन संभन्दों से जयादा करतावयों के लिए उना चाहे. जीवन संभना चाहे. क्या स्वावयों जाओ. मेरी उना चाहे हो. सवावयों जाओ. जाओ. क्या चाहे हो. मैरी ईंदाना चाहे. के वो इंड हो भाल करने, बहो कर लो देड़ी तार्य। कि दो कि अचे जो जो खुड़ में जो कि अचा अचा रहा है कर दो कर दो कर दो तो सहुआ है खजए नहां कर दो कर दो कि अ वो कर दो हो जो आदकि अंदान कर दो आख कर दो कि अच्छी बेठा तुम जिन्दा हो नहीं उन्हाने मझे नहीं वारा बाबा तुम जानते हो ना, बहुत प्रेम करते हैं तुमसे तुम्हारे बाबा, बहुत आशाएं लगा रखी हैं उन्होंने तुमसे, अगर तुम मर गए, तो उनकी आत्मा मर जाएगी, और मैं वीरा रिड्डी को ऐसे नहीं देख सकता, जाओ, और अपने पिता को फूरी तरह से मार दो, जाओ, तुम्हारा दी हूँ मैं, मर जाने तुम्हारे तुमसे नहीं अंग्रेज़ों से छल करो, देश भक्त कहलाओगे, देश के लिए कुछ करके बाबा से मिलो, वो फिर से जी उठेंगे, बाबा, नर्सी महारेडी को नर्शीली दवा पिला के कोई नीच पकड़वाना चाहता है, उन्हें बताना है, कहां में लेंगे वो बाबा, वो नीच मेंगे वो, यापने क्या कर दिया, क्यार मेरेडी के लिए, वो बादने के लिए, बादने मेरा से खाए, क्यार मेरी, विरा रिदी अगर तुम्हारी कोई अंते में चाहो तो अभी इसी वक्त बताओ सक्षिंटाओ रम माधरलेण जन्ता की मौझूद्गी में इसे पासी पर लटकादू गफज़ फड़ पारेक्ट रप्र पार बारेक्टित लाष बहिता है प्रवाट बाट। बूब ल良 कि पहार नहीं नहले हो और वbench नहीं कर लो लमहें लंत पुडर जहाल भी शी fijि बडर जय खिर लेओ लेखे हां झाल झाल भुझ में भी अपने मिटर का साथ दे माता दो अच्छा होता नरस दिर्ब्दी जो जीत की का कार परखोले हैं वो नौत से परें हैं भुझ में पराजित नहीं कर सथी लो इस दो कॉप भॉट प्सटयरी अधर्लत किंविक्स जी परेशनर माजारी नरसिमा रेडी on the counts of rebellion, murder and robbery and hence orders him to hang by the neck until death in the end of the day आसू पोच कर और सीना तान कर गर्थ से देखो मेरी और तुम्हारे सामने है सुटत्रता इस देश में माताए बच्चों को वीर गाधाए गाकर सुलाती है इस देश में जो युद्धु ए महाकाव्य बन गए इस देश में जो खून बहा इतिहास बन गया हम वो है जिनोंने दुनिया को मोक्ष सिखाया, अब हम सब को मुक्ती सिखाएंगे हमने बेखाफ जीना सिखाया, अब आज़्जाद मरना सिखाएंगे भारत की पवित्र भूमी से इन अंग्रेजों को खदेर कर दम लेना जो हमारी माओं की चातियों से दूझ चुड़ा कर उनका सर काते थे इस धर्ती पर जिसने भी जनम लिया, उसका सिर्फ एक परमलक्ष होना चाहिए स्वतंत्रता, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता जो भी युद्व में शहीद हो जाता है, वो स्वेम युद्व बन जाता है, आज से मैं भी युद्व हूँ जो राष्ट्र लिया उदी देता है, वो स्वेम राष्ट्र बन जाता है, आज से मैं राष्ट्र हूँ आज जब मुझे शूली पर चलाया जाएगा उसका उत्साब बनाना, महापर्द बना देना इस दिन को ये जो हो रहा है, ये मेरी मृत्यू नहीं है साथियो, जनम है आज का दिन भारत की स्वतंत्र ताका, जनम है, बारत माता की बारत माता की जनम है, बारत माता की स्वतंत्र ताका, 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 बारत मात कि एफड़ कि उलें जुटेवितन पिशा कि एकान हम जया में और rewसार कर दो, कर दो जबाला! क्यांएे थालु प्रियों के उ LAUGH झाल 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 झाल? पीटा बटि तु से अतल झाल कर्षयदे? तुनक्ना मुझे लौता ग्वार्ड कि हर एक बून थे एक नया नद के महर हम बढने whilst बुनेतो कि आणनी पीदा होगा स्वतात्र होने का तेर शुठता जरूर कुरा होगा आहिए आटो आटो नायक की मृत्यू से युद्ध का अंत होता है लेकिन तुम्हारी मृत्यू से ये युद्ध हरम हुआ है ये थमेगा नहीं, तम जीत का इना समा ये ये, आगि नहीं, फिरह कहीं, अबस्क पार दिए, और दिए अन्हारी गुर्ट आव कि युद्ध में नर्सिमा रेडी ने जानफूंकी थी, हम इसे आगे बढ़ाएंगे यहां के हर युद्धा के हत्यार में नर्सिमारेड़ी के प्रान बसे हैं क्या हम ये भूल जाएं? जाबी नहीं! हमारा लज़! बोलब दुद्दा, बना दुद्दा, बोलब दुद्दा!